स्वागत है आपका हमारे चैनल yoga education india में। विद्यार्थियों, जैसा कि हम चौथा अध्याय पतंजलि ऋषि द्वारा रचित ग्रंथ योग सूत्र है, उसमें से चौथा अध्याय कैवल्यपाद समझ रहे हैं। तो यह दूसरा दूसरा पार्ट है और इसमें हम समझ समझते चले आ रहे हैं। विद्यार्थियों, सिद्धियों के विषय में हमने समझा पिछले सूत्र में। अब चलिए और इसमें चित्त के विषय में समझते हैं। चित्त में पिछले में भी समझा था, इसमें भी समझते हैं, लेकिन उसी क्रम से चार नंबर के सूत्र तक समझ लिया था। उसी क्रम से विद्यार्थियों, इसीलिए मैं बार बार कहती हूँ कि आप शुरू से यानी स्टार्टिंग से मेरा वीडियो जरूर देखें, ताकि जहाँ कहीं भी आपके समझ में ना आए तो अच्छे से समझ में आ जाएगा। विद्यार्थियों, इस सूत्र में स्पष्ट किया जा चुका है, किया किया जा रहा है कि जो जो अनेक चित्त निर्मित होते हैं, अभी पिछले सूत्र में बता पिछले सूत्र में बताया था मैंने पिछले वाले वीडियो में कि अनेक चित्त निर्मित कर सकता है योगी, तो जो अनेक चित्त निर्मित होते हैं इसका नियंत्रण एक ही चित्त के द्वारा होता है। तो ये समझें सूत्र के अनुसार विद्यार्थियों। तो चलिए सबसे पहले सूत्र को नोट करें आप। प्रवृत्ति भेद प्रयोजकम चित्त केम चित्त केमने केसाम। इसका इसका अर्थ समझे, प्रवृत्ति भेदम यानी विभिन्न प्रकार की प्रवृत्तियों में, अनेकाशाम माने अनेक चित्तों को, प्रयोजकम माने नियुक्त करने वाला, एकम माने एक, चित्त माने चित्तम माने चित्त होता है। विभिन्न प्रकार की प्रवृत्तियों में अनेक चित्तों को नियुक्त करने वाला एक चित्त होता है, एक चित्त होता है। जैसा कि मैंने अभी आपको समझा, इसकी व्याख्या समझें विद्यार्थियों। जिस प्रकार अपने शरीर का अधिष्ठाता बनकर मन, यानी जिस प्रकार, या आप ध्यान दें, जिस प्रकार अपने शरीर का अधिष्ठाता यानी अधिष्ठाता बनकर मन शरीर के विभिन्न इंद्रियों को उनके भिन्न भिन्न कार्यों में नियुक्त करता है, कार्य देता है, प्रदान करता है ना मन विभिन्न विभिन्न इंद्रियों को, उसी प्रकार विभिन्न निर्मित चित्तों को विभिन्न प्रकार से जो चित्त के निर्माण कर चुका है योगी, चित्त चित्तों का परिवर्तन करने वाला योगी का स्वाभाविक चित्त ही होता है। जो योगी का मेन इंपॉर्टेंट स्वाभाविक चित्त है वही परिवर्तित करता है उन चित्तों को, कार्य देता है। इन सभी चित्तों की प्रवृत्तियां योगी के उसी अधिष्ठाता चित्त के नियंत्रण में हो ही चलती हैं। इन सभी चित्तों की प्रवृत्तियां योगी के उसी अधिष्ठाता चित्त के नियंत्रण में ही चलती हैं। विद्यार्थियों, तो आशा करते हैं आप समझ गए होंगे। फाइव नंबर के सूत्र, आप सिक्स नंबर के सूत्र को समझते हैं। तत्र ध्यानम जैन आशयम, तत्र ध्यानम ध्यानजम अनायासम। सिक्स नंबर का सूत्र है जो कि विभूत जो सॉरी कैवल्यपाद से ही है। विद्यार्थियों, जो प्रथम में वर्णित पांच प्रकार की सिद्धियां थीं, सिद्धियों में ध्यान समाधि द्वारा सिद्ध की चित्त की विशेषता का वर्णन किया जा रहा है। इसमें जो पिछले वीडियो में मैंने आपको बताया है ना पांच प्रकार की सिद्धियां, तो इसमें समाधि का वर्णन किया जा रहा है। तो समझें इसको सिक्स नंबर के सूत्र को।
तत्र मानी उनमें से ध्यान जय यानी ध्यान जनित चित्त, जो ध्यान से उत्पन्न हुई है, उत्पन्न हुए चित्त, अनायासम आशय रहित कर्म यानी आशय रहित यानी कर्म संस्कारों से रहित होता है। उन सिद्धियों में से जो पांच सिद्धियां बताई हैं जो ध्यान से जनित होती हैं, जो ध्यान से उत्पन्न चित्त होती हैं, चित्त है आशय रहित यानी कर्म संस्कारों से रहित होता है। इसकी व्याख्या समझें कैसे होता है। पांचों कारणों द्वारा विद्यार्थियों, पांचों कारणों द्वारा उत्कर्ष उत्कर्ष को प्राप्त हुए चित्तों में से मात्र वही चित्त सर्वश्रेष्ठ होता है। जो पांच कारण हैं उनके द्वारा उत, उत्कर्ष को प्राप्त हुए चित्तों में से प्राप्त वही चित्त सर्वश्रेष्ठ है, सर्वश्रेष्ठ होता है। जो ध्यान, कौन सा चित्त सर्वश्रेष्ठ होता है? चित्त पर समझ रहे हैं, ध्यान समझे, जो ध्यान यानी समाधि के द्वारा होता है। कारण क्या है? कारण समझे। कारण यह है कि ध्यान द्वारा उत्कर्ष, ध्यान द्वारा उत्कर्ष को प्राप्त हुए चित्त में कर्म संस्कार नहीं रहते हैं। कारण यह है कि ध्यान द्वारा उत्कर्ष को प्राप्त हुए चित्त में कर्म संस्कार नहीं रहते, जिससे यह चित्त ही, जिससे यह चित्त ही केवल प्राप्ति का हेतु हो सकता है, या यही चित्त के केवल का प्रदान करने का कारण बन सकता है। अन्य जो विद्यार्थी ध्यान दें यहाँ पर, अन्य जो जन्म, औषध, मंत्र और तप से उत्कर्ष को प्राप्त हुए चित्त जो निर्मित हुए हैं चित्त ना, जन्म, औषध, मंत्र और तप के कारण जो निर्मित हुए हैं, उत्पन्न हुए हैं चित्त में कर्मों के कुछ न कुछ संस्कार शेष रहते हैं, अतः वे कैवल्य के हेतु नहीं हो सकते। कैवल्य के हेतु कौन है? समाधि से जो उत्पन्न हुआ चित्त है वह कैवल्य का हेतु है। तो आशा करते हैं समझ में आ गया होगा। अब चलिए सेवन नंबर के सूत्र को समझते हैं जो कि कर्मों के विषय में, और यहाँ ध्यान दें इसमें क्वेश्चन बहुत पूछा जाता है विद्यार्थियों। कर्म, कर्म शुक्ल कृष्ण योगिन स्त्रम विधि विधिमत विधिमित रेसाम विधिमित रेसाम। इसका अर्थ समझे, योगिन यानी योगी के कर्म, योगी के कर्म, अशुक्ला आकृष्णम यानी अशुक्ल और आकृष्ण यानी निष्काम होते हैं। त्रिविध तीन प्रकार के होते हैं। इतरेसाम दूसरों के तीन प्रकार के होते हैं, लेकिन योगी के अशुक्ल और आकृष्ट यानी निष्काम तीन प्रकार के निष्काम कर्म होते हैं। विद्यार्थियों इसमें विवेचित किया जा रहा है कि कर्माशय शून्य सिद्ध योगी के कर्म किस प्रकार के होते हैं। ये मेन इंपॉर्टेंट है कि जो कर्माशय शून्य सिद्ध योगी हैं उनके कर्म के विषय में बताया जा रहा है, और अन्य के तीन कर्म हैं। उस कर्म जो सिद्ध योगी हैं उनका एक कर्म है, एक और ये जो सामान्य हैं, सामान्य मनुष्य हैं, उनके तीन प्रकार के कर्म होते हैं। चलिए समझें।
कर्म चार प्रकार के होते, इस प्रकार कर्म चार प्रकार के हुए ना, एक योगी का, तीन के सामान्य वाले। तो कृष्ण शुक्ल, कृष्ण कृष्ण शुक्ल, आकृष्ण आशुक्ल। अब इन्हीं के चार को समझते हैं। सबसे पहले कृष्ण कर्म को समझते हैं, जैसे कि चोरी, हिंसा, व्यभिचार आदि हैं, जो इनका, जिनका फल दुख भोग है, नरक आदि होता, इन्हें पाप कर्म कहते हैं, यानी इनको पाप कर्म कहते हैं। शुक्ल कर्म समझते हैं, वे हैं जिन्हें पुण्य कर्म कहते हैं। शुक्ल कर्म कौन है? वे जिन्हें पुण्य कर्म कहते हैं और जिनका फल सुख भोग यानी स्वर्ग भोग आदि होता है, जैसे अहिंसा, परोपकार, स्वाध्याय, जप, ध्यान आदि। ये कर्म कर जब करता है तब ये फल मिलता है, सुख भोग स्वर्ग आदि मिलता है, इसको शुक्ल कर्म कहते हैं। और तीसरा कृष्ण शुक्ल कर्म यानी मिश्रित कर्म, जो जो कुछ पाप कर्म, जो कुछ पाप कर्म और कुछ पुण्य कर्म होते हैं, जो मनुष्य कुछ पाप कर्म करते हैं, कुछ पुण्य कर्म करते हैं, वे कृष्ण और शुक्ल कर्म कहलाते हैं, यानी इनको मिश्रित कर्म बोलते हैं। चौथा समझते हैं आकृष्ण आशुक्ल कर्म, यही सिद्ध योगी के हैं। सिद्ध योगी के कर्म यही हैं विद्यार्थियों, ध्यान समझेंगे आप कि जो कर्म वासना रहित होते हैं, जिन्हें न पाप कर्म कह सकते हैं न पुण्य कर्म, जिन्हें न पाप कर्म कह सकते हैं न पुण्य कर्म कह सकते हैं, ऐसे कर्म आकृष्ट और आशुक्ल कर्म कहलाते हैं विद्यार्थियों। कौन कर्म आकृष्ट? जो कर्म वासना से रहित होते हैं, जिन्हें न पाप कर्म कह सकते हैं और न पुण्य कर्म कहते हैं, ऐसे कर्म आकृष्ट और आशुक्ल कर्म कहलाते हैं। ये कर्म निष्काम होते हैं, निष्काम भाव के कर्म होते हैं ये। ऐसे कर्म सिद्धि योगी के होते हैं, यही कर्म सिद्धि, सिद्धि योगी को बताया गया। जिनके चित्त में, जिन विद्यार्थियों ध्यान दें कि जिनमें, जिनके चित्त में कर्मों के संस्कार और वासनाएं नहीं रहती, जिससे उनके फलों से वे मुक्त रहते हैं। जब ये संस्कार वासनाएं नहीं रहती तो उनके, उनको फल की कोई इच्छा नहीं रहती, फल से मुक्त रहते हैं, उनको किसी प्रकार का फल नहीं प्राप्त होता है, जिससे वे कर्म करते हुए भी कर्म नहीं करते हैं, कर्म करते हुए भी कर्म नहीं करते हैं, जो इस प्रकार के कर्म करते हैं। इसके विपरीत अन्य विद्यार्थियों, इसके विपरीत जो अन्य साधारण पुरुष हैं, पुरुषों के कर्म उपयुक्त तीन प्रकार के, अर्थात अर्थात कृष्ण शुक्ल और कृष्ण अशुक्ल मिश्रित कर्म, इस प्रकार के होते हैं। तो आशा करते हैं विद्यार्थियों कर्म के विषय में समझ लिया होगा आपने। विद्यार्थियों, जो अभी अगले सूत्र में साधारण मनुष्य कर्मों के बारे में बताया गया है, जो तीन प्रकार के हैं, वर्ण, वर्णन हुआ उनका, उनका प्रतिफल समझें आप सूत्र के अनुसार। तो सबसे पहले सूत्र समझें। ततस तदस द्विपाका अनुगुणानाम एवं वासनाम अभिव्यक्ता अभिव्यक्त वासनाम। दोबारा सुन लें कि तत्सद्विपाका अनुगुणामनेवा अभिव्यक्तम वासनाम। इसका अर्थ समझें, तत् यानी उन तीनों प्रकार के कर्मों जो पिछला बताया गया अभी से तद विपाका अनुगुणानाम यानी उसके फल भोगों के अनुसार एवं यानी ही वासनाम यानी वासनाओं की अभिव्यक्ति यानी अभिव्यक्त होती है। उन तीनों प्रकार के कर्मों से उनके फल भोगों के अनुसार ही वासनाओं की अभिव्यक्ति होती है। तो समझे कैसे, व्याख्या समझे इसकी कि सामान्यतया मानव फल इच्छा से सकाम कर्म करते हैं। ध्यान समझे कि सामान्यतया मनुष्य क्या करते हैं कि फल इच्छा से सकाम कर्म करते हैं और तदनुकूल उनके अनुसार ही उनकी वासनाएं प्रकट होती रहती हैं। कारण यह है, कारण क्या है कि अनेक पूर्व जन्मों की वासनाएं संस्कार के रूप में अंतःकरण में एकत्र रहती हैं, जिनके दो प्रकार हैं विद्यार्थियों समझें, ये आप नोट करें। स्मृति स्मृति मात्र फल वाली एक है, स्मृति मात्र फल वाली, दूसरी है जाति आयु तथा भोग रूप फल वाली। कर्मों के अनुसार ही वासनाएं प्रकट होती हैं विद्यार्थियों, इन्हीं कर्मों के अनुसार वासनाएं प्रकट होती हैं। जिस प्रकार के जिस प्रकार के कर्म फल से मनुष्य जन्म ग्रहण करता है, उसी प्रकार की स्मृति वासनाएं दूसरी उन वासनाओं को जागृत कर देती हैं। विद्यार्थियों, जिस प्रकार के कर्म फल से मनुष्य जन्म ग्रहण करता है, जिस प्रकार से जन्म ग्रहण करता है, उसी प्रकार की स्मृति वासनाएं दूसरी उन वासनाओं को जागृत कर देती हैं जो संस्कार के रूप में अनेक जन्मों से अंतःकरण में संग्रहित यानी इकट्ठा थी और जाति आयु फल भोग वाली हैं। ये जाति आयु फल भोग वाली हैं। शेष वासनाएं चित्त भूमि में प्रसुप्त होकर दबी रहती हैं। शेष वासनाएं चित्त भूमि में दबी रहती हैं, प्रसुप्त होकर दबी रहती हैं। विद्यार्थियों, एग्जाम्पल समझ लें थोड़ा। यदि किसी जन्म में किए गए कर्मों का फल पशु यानी योनि यानी जैसे ऊँट बिल्ली आदि हैं, तो स्मृत वासनाएं उस जन्म की वासनाओं यानी जैसे ऊँट कंटक भक्षण करता है यानी ऊँट कांटे को खाता है और बिल्ली मूसक भक्षण करती है यानी चूहे को खाती है, तो उसकी उसी तरह से प्रवृत्ति युक्त वासनाओं को जागृत कर देती हैं और दूसरी वासनाएं उस प्रकार का फल प्रदान करने लगती हैं। अस्तु विद्यार्थियों, स्पष्ट है कि पूर्व जन्मों के संस्कार स्वरूप पूर्व कृत्य यानी पूर्व किए गए कर्मों का जैसा फल होने वाला है वैसी ही वासना यानी अव्यक्त वासना अभियुक्त यानी उत्पन्न होती है। अन्य कर्मों के फल भोग की वासना उत्पन्न नहीं होती है। तो विद्यार्थियों, इस सूत्र में हम समझते हैं।
कि अनेक जन्मों के अनेक संस्कार इस वर्तमान जन्म के अनुसार फल की वासनाएं किस प्रकार प्रकट करते हैं। तो चलिए समझें, ध्यान समझे विद्यार्थियों, और क्रम से जरूर समझते हैं क्योंकि क्रम से ही है ना सब। जात देश काल व्यवहिता ना प्रत्यानंतरम स्मृति संस्कारी संस्कार्योरेक रूपात्वात्। नाइन नंबर का है जो कैवल्यपाद है। अब इसका अर्थ समझें, जात देश काल व्यवहिता नाम यानी जात देश काल इन तीनों का व्यवधान, व्यवधान यानी भेद रहने पर आप माने भी अंतर्यात्यम माने कर्म संस्कार में भेद नहीं होता, क्योंकि स्मृत संस्कारों यानी इसका अर्थ हुआ स्मृत और संस्कार दोनों एक स्वरूप त्वात यानी एक रूप यानी समान वाले, समान विषय वाले होते हैं। इसलिए विद्यार्थियों दोबारा समझें इसको अच्छे से। जात देश और काल यानी जात यानी जन्म, देश माने स्थान, इसको स्थान भी समझेंगे, जात को जन्म भी जन्म समझेंगे, काल यानी समय। और जहाँ भी मैं आपको ना भी किसी वीडियो में समझाऊँ तो समझ जाना कि जात का होता जन्म, देश का होता स्थान और काल का होता समय। इन ती, इन तीनों का व्यवधान भेद रहने पर रहने, रहने पर भी अनंतयम यानी रहने पर भी कर्म संस्कार में भेद नहीं होता, क्योंकि स्मृति और संस्कार दोनों एक रूप यानी समान विषय वा, समान विषय वाले होते हैं। इसलिए इसलिए कैसे, चलिए व्याख्या समझते हैं इसकी। तो कई बार ऐसा होता है कि कोई कर्म कोई कर्म किसी एक जन्म में किया गया, ठीक, समझें इसको ध्यान से। कई बार ऐसा होता है कि कोई कर्म एक किसी एक जन्म में किया गया है और कोई कर्म किसी अन्य जन्म के है। ऐसी स्थिति में उन कर्मों में एक या अनेक जन्मों का, ऐसी स्थिति में उन कर्मों में एक या अनेक जन्मों का व्यवधान यानी अंतर होता है, अंतर होता है ना। इसी प्रकार अलग अलग कर्मों में देश यानी स्थान और काल यानी समय का भी व्यवधान यानी अंतर होता है, ठीक इसी प्रकार। किंतु विद्यार्थियों समझे, किंतु जन्म, देश और काल का अंतर होने पर भी, ध्यान समझें, जन्म, देश और काल का अंतर होने पर भी कर्म फल के अनुसार वासना, इसके अनुसार भी कर्म फल के अनुसार वासना उत्पन्न होने में कोई दिक्कत नहीं पड़ती। इतना अंतर होने के बाद भी कर्म, ये जो वासनाएं उत्पन्न होती कोई फर्क नहीं पड़ता है। अर्थात किसी अन्य जन्म में किए गए कर्म का फल यदि इस जन्म में मिलना है, यदि इस जन्म में मिलना है तो काल, जन्म और देश का अंतर पड़ जाने पर भी उस कर्म के अनुसार वासना उत्पन्न होने में कोई अड़चन नहीं होती है। विद्यार्थियों, क्योंकि स्मृति और संस्कार दोनों एक ही होते हैं। क्यों नहीं अड़चन होता है? स्मृति और संस्कार दोनों एक ही होते हैं। जिस कर्म फल, जिस कर्म फल के उत्पन्न करने वाला निमित्त कारण प्रकट हो जाता है, जिस कर्म का फल उत्पन्न करने वाला निमित्त उसी प्रकार के कारण उत्पन्न हो जाते हैं विद्यार्थियों, तदनुकूल यानी उसके अनुसार ही वासना भी प्रकट हो जाती है। उदाहरण समझे विद्यार्थियों कि यदि किसी जीव को उसके पूर्व कृत यानी पूर्व किए गए कर्म फल भोगने के लिए गौ का शरीर मिलने वाला है, तो उसके पूर्व में गौ का शरीर जब कभी भी प्राप्त किया है तब उसकी वासना इस जन्म में विद्यार्थियों प्रकट हो जाएगी। विद्यार्थियों, तात्पर्य यह है कि उस जन्म के बाद बीच में चाहे जितने जन्म अन्य योगियों में क्यों ना हो चुके, यो, सॉरी योनियों में क्यों ना हो चुके हों, फिर भी इस जन्म में उस जन्म की, अर्थात यदि चार जन्म पहले गौ का शरीर रहा हो और अब फिर गौ का शरीर मिला है तो चार जन्म पूर्व की गौ योनि की वासनाएं प्रकट हो जाएंगी। स्मृति एवं संस्कारों के एक के होने से जो फल मिलता है तदनुकूल तदनुकूल उसी के अनुसार ही स्मृति अर्थात भोग वासना उत्पन्न हो जाती है। तो विद्यार्थियों, आशा करते हैं आपने नाइन्टी नाइन नंबर के सूत्र को समझ लिया होगा, जो कि कैवल्यपाद ही है। बताते तो कैवल्यपाद ही समझ रहे हैं, तो आशा करते हैं कि आपके समझ में अच्छे से आ गया होगा। जहाँ कहीं भी ना समझ में आया हो कमेंट बॉक्स में शेयर कर, मैं आपको दोबारा समझा दूंगी। धन्यवाद विद्यार्थी।